ध्यान देने योग्य जरूरी बातें। एक, अगर आप गले की बीमारी से बचना चाहते हैं तो अपने खाने में काली मिर्च का सेवन जरूर करें। दो हफ्ते में एक बार बड़ी इलायची खाने से सांस की बीमारी नहीं होती है। तीन, हरी सब्जियों को हमेशा गर्म पानी से धोकर ही इस्तेमाल करना चाहिए। चार, ज्यादा सोने वाला व्यक्ति बीमारियों का शिकार हो सकता है। पाँच, जमीन पर लेटने से आपको कमर दर्द में आराम मिलता है। छह, अगर पेशाब खुलकर ना आए तो भिंडी का सेवन करें। सात, शरीर ज्यादा ठंडा रहता है तो समझ जाना चाहिए कि आपके शरीर में खून की कमी हो रही है। आठ, बासी रोटी का सेवन करने से शुगर लेवल कंट्रोल में रहता है। नौ, शुगर के मरीज के लिए कच्ची पत्ता गोभी खाना बहुत फायदेमंद होता है। दस, यदि आप जल्दी अमीर बनना चाहते हैं तो सुबह उठकर परिंदों को पीने के लिए ताज़ा पानी रख दिया करें। ग्यारह, अगर आपके पेट में तेजाब बनने की समस्या है तो रोजाना सुबह बासी मुंह खजूर खाया करें, इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा। बारह, सुबह उठकर आंखों को मसाज करने से स्वास्थ्य अच्छा रहता है। तेरह, यदि पेट दर्द की समस्या है तो जीरे को सुख तवे पर भूनकर फिर उसे पीस लें और उसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर खाने से पेट का दर्द गायब हो जाएगा। चौदह, लौंग के तेल और सरसों के तेल को मिलाकर कमर पर मालिश करने से कमर दर्द में बहुत आराम मिलता है। पंद्रह, मेहंदी में नारियल का तेल मिलाकर सिर पर लगाने से बाल लंबे और घने होते हैं। सोलह, शुगर के मरीज के लिए कच्ची पत्ता गोभी खाना बहुत फायदेमंद होता है। सत्रह, यदि आप जल्दी अमीर बनना चाहते हैं तो सुबह उठकर परिंदों को पीने के लिए ताज़ा पानी रख दिया करें। अठारह, यदि सरसों का तेल बालों में लगाते हैं तो यह बालों को जल्दी सफेद होने से रोकता है। उन्नीस, गुड़ खाने के कई आयुर्वेदिक लाभ प्राप्त होते हैं। गुड़ को एक औषधि माना जा गया है। ठंड के दिन में गुड़ और तिल के लड्डू हमारे शरीर को विशेष लाभ पहुंचाते हैं। कैफ, सर्दी, जुकाम जैसी बीमारियों में भी अच्छा लाभदायक रहते हैं। गुड़ को शक्कर से अधिक पौष्टिक माना जाता है, क्योंकि इसे बनाने में किसी भी प्रकार का रासायनिक क्रिया का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। गुड़ खाने से गले और फेफड़ों से संबंधित कई रोगों में भी लाभ पहुंचता है। बीस, दूध में मखाना उबालकर पीने से जल्दी बुढ़ापा नहीं आता है। आशा करते हैं आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दे, तो हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पर सेट कर दे ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।